दोस्तों आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आप लोग ही के एयरटेल के रिटेलर हो, Airtel Mitra एप्लीकेशन को यूज़ करते हो तो आज की वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं। तो जो भी यहां पे आप लोगों ने विड्रॉवल किया है, यानी आधार कार्ड से पैसे निकाले हैं, आपका बैलेंस यहां पे शो होता होगा। दोस्तों इन पैसों को आप कैसे रिटर्न कर पाओगे डिस्ट्रीब्यूटर को Ussd Code से, ठीक है। इस वीडियो में मैं आपको बिना इंटरनेट के आप लोग इस बैलेंस को ट्रांसफर कर सकते हो, डिस्ट्रीब्यूटर को दे सकते हो। बहुत सारे ऑप्शन हैं, उनको भी आप यूज़ कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं और आप लोगों को बताते हैं सब वो Ussd Code है और आप कैसे उसको यहाँ पे यूज़ कर पाओगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो उसके लिए दोस्तों आप लोगों को आना है डायलर पे, और डायलर पे आने के बाद यहाँ पे आपको एंटर करना है स्टार फोर ज़ीरो वन हैच। इतना डायल करने के बाद में आप अपने लापू सिम कार्ड से इसको यहाँ पे ओके करना है, ठीक है। लापू सिम कार्ड अगर आपका इसमें पड़ा हुआ है तो आप इससे ओके कर सकते हो। जैसे कि हमारा लापू नंबर इसमें पड़ा हुआ है तो हम यहाँ पे इसको कॉल लगाते हैं, उस तरीके से हम यहाँ पे इसको ओके करेंगे। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे दिखा लिखा हुआ है Airtel money is now part of the Airtel payment bank, ठीक है। इसको ओके कर दोगे, कुछ नहीं है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएंगे, ठीक है। अब आप लोगों को यहाँ पे काफ़ी सारे ऑप्शन दिख रहे हो, भाषा चेंज कर सकते हो, यहाँ पे बैंकिंग पॉइंट में जा सकते हो, मर्चेंट, एफसी और यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटर। तो यहाँ पे आप लोगों में सबसे पहले बता देता हूँ, आपको बैंकिंग पॉइंट में जाना है तो दो दबाना है और सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों सेंड करने के बाद आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ से आप क्या कर सकते हो, अपना मैनेज पिन कर सकते हो, जो भी आपको पिन चेंज करना हो, और यहाँ पे my account की इन्फॉर्मेशन चेक कर सकते हो, और यहाँ पे आप किसी भी कस्टमर का यहाँ पे डिपॉजिट मनी कर सकते हो, ठीक है। किसी भी कस्टमर के अकाउंट में पैसे डाल सकते हो। और यहाँ पे return M cash, return M cash है दोस्तों, अगर आप इस पर एंटर करते हो, जैसे कि मैं आप लोग बता देता हूँ, Return Mcash होता है अगर आप यहाँ से डिस्ट्रीब्यूटर को अपना बैलेंस, जो भी आपने आधार कार्ड से पैसे निकाले, अगर वो आप डिस्ट्रीब्यूटर को देना चाहते हो तो आप यहाँ से भी कर सकते हो, ठीक है। आपको कोई भी इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सीधे डायरेक्ट उस डिस्ट्रीब्यूटर के पास जाएंगे जिस डिस्ट्रीब्यूटर से आप लोगों ने आईडी लिया है। अगर आप यहाँ पे Return Mcash पे क्लिक करो, जैसे कि हम आपको एग्जाम्पल बता देते हैं, फोर पे हमको क्लिक करना है, फोर नंबर पे है तो यहाँ पे सेंड करना है। सेंड करने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे अमाउंट डालना है, जितना भी बैलेंस आप लोगों को ट्रांसफ़र करना है, डिस्ट्रीब्यूटर को देना है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे जैसे कि सौ रुपये, यहाँ पे मिनिमम सौ रुपये आप सेंड कर सकते हो, ठीक है। मैक्सिमम आप जितने भी करना चाहो कर सकते हो। तो सौ रुपये आपको सेंड करना है और यहाँ पे सेंड क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना एम पिन डालना है, ठीक है। जो भी आपका Airtel Payment Bank का एम पिन होता है वो आपको यहाँ पे एंटर करोगे। एंटर करने के बाद में फिर आपके दोस्तों यहाँ पे बैलेंस सेंड हो जाएगा, आपके डिस्ट्रीब्यूटर को पहुँच जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस तरीके से आप अपने डिस्ट्रीब्यूटर को अगर बैलेंस देना चाहते हो तो आप यहाँ से दे सकते हो इस तरीके से। अब चलिए दोस्तों हम आपको बता देते हैं, और यहाँ पे एंटर करके मैं आपको और ऑप्शन के बारे में बता देता हूँ। तो यहाँ पे ओके करता हूँ, इस तरीके का ऑप्शन आ जाएंगे। फिर हमको यहाँ पे टू फिर से दबा देना है, सेंड कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑप्शन आएगा, यहाँ पे मैं देख लेता हूँ, यहाँ पे डिपॉजिट मनी, ठीक है। डिपॉजिट मनी पे क्लिक करता हूँ, जो कि है तीसरे नंबर पे सेंड करता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे mobile number, enter mobile number, जिसका आप यहाँ पे कैश डिपॉजिट करना चाहते हो उसका यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है। जैसे कि हम एग्जाम्पल यहाँ पे एक मोबाइल नंबर डाल देते हैं, जो कि दोस्तों हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं।
फिर आपको सेंड करना है। सेंड करने के बाद में दोस्तों यहाँ पे अमाउंट डालने का ऑप्शन आ जाएगा। मिनिमम यहाँ पे आप सौ रुपये तक डिपॉजिट कर सकते हो। उसके बाद सेंड करना है। सेंड करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे बताया जाएगा कि आप यहाँ पे कंफर्म करिएगा ये मोबाइल नंबर है जिस पे आप डिपॉजिट करना चाहते हो और इसको यहाँ पे सौ रुपये आप डिपॉजिट करना चाहते हो तो आपको कंटिन्यू यहाँ पे लिख के आ रहा है तो वन टाइप कर देना है, कंटिन्यू पे क्लिक करना है। तो कंटिन्यू पे आप जैसे ही क्लिक करोगे फिर आपके सामने एम पिन आ जाएगा डालने के लिए। फिर आप एम पिन डालोगे तो एम पिन डालते ही आपके अकाउंट से पैसे कट जाएंगे और यहाँ पे जिस पर भी आपने डिपॉजिट किया है उसके अकाउंट में चले जाए। तो इस तरीके से आप यहाँ से मनी डिपॉजिट भी कर सकते हो। दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन आते हैं, आप इन ऑप्शन को यूज़ कर सकते हो। अगर आपको डिस्ट्रीब्यूटर को ये एम कैश रिटर्न करना होता है तो आप उनको वापस कर सकते हो और अगर आप यहाँ पे एम पिन चेंज करना चाहते हो या डिपॉजिट मनी करना चाहते हो बगैर इंटरनेट के तो आप यहाँ से कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आएगा। पसंद आए तो ज़रूर लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो के लिए। खुश रहिएगा, बाय बाय।